तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि बिहारबोड के मैट्रिक इंटर के एक्जाम में कैसी कॉपी मिलती है उसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो आएगा तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिहारबोड के मैट्रिक और इंटर एक्जाम में कॉपी कैसी मिलती है औ क्या भरना होता और के रूकने का डर रहता है तो यहां आप देख सकते हैं Japanese कौपी का फ्रणंट पेज है और इसी में सब कुछ भर ना गर इसमें गलती होगी तो आपके रिजल्ट के रूकने का डर बना रहता है तो जैसे यह copy मिले, आपका front page यही रहेगा, इसमें आपको check कर लेना, देखिए इसमें तीन भाग होते हैं, यह हो गया बाया भाग, आप देख सकते हैं, बाया भाग लिखा हुआ है, यहाँ पर एक निशान लगाया हुआ, यह हो गया मद्ध भाग, यानि यहां से यहां तक, और यह ह बाद पंजियन संख्या और परिक्शा के तिति छपा हुआ रहेगा, यह copy number है, उत्तर पुस्तिका संख्या कहते हैं, इसको यह copy number है, इसका काम पढ़ने वाला है आपको अभी, यह मैं आगे बताऊंगा, और अब देखिए, आठ तक तो एक से आठ तक छपा हुआ है, नव और सेट एक नीचे वाले गोलब को गोल कर देंगे, यह काम हमने कर लिया, नौ नमबर कॉलम में, copy में, उसके बाद दसवा में हैं नीचे प्रस्न पत्र करमांग लिखेंगे, तो प्रस्न पत्र करमांग कहा मिलेगा, यहां, 210, 0, 73, 91, 91, यह वला हमें लिखना होगा यहां, तो 210 हम यहां लिखेंगे, तीन, उसके बाद 0, 73, और 9 यहां लिखेंगे, उसके बाद 1, 51 यहां लिख देंगे, हम question number हमने लिख दिया, उसके बाद 11 में है कि परिक्षार्थी का पूरा नम बड़े अक्षरों में, तो आपका नाम तो यहां पर आपको मनोज कुमार, यहां का नाम यहां भी लिखा हुआ है, और उस दिन जिस विशेक आप एक्जाम दे रहे हैं, उस सब्जेक्ट का नाम आपको यहां पर capital letter में लिख देना है, जिससे social science का एक्जाम हो रहा है, तो हम लिख देंगे, English का है तो English का है, मैत का है, तो मैत लिखेंगे, और उसके बाद है, मद्ध भाग में कुछ भी नहीं आपको भरना है, कुछ भी नहीं करना है, इस भाग को MPP द्वारा भरा जाएगा, Marks Posting Prisoner, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, इसमें MPP काम रहता है, तो आप इसको बिलकुल नहीं छेड़ेंगे, इसमें छेड़ने से आपकी result गड इसमें आपको यहां पर लिख देना है, यानि के सोशल साइंस हम कैपिटल लेटर में लिख देंगे, हिंदी में भी आप लिख सकते हैं, कोई दिकत नहीं है, और उत्तर देने का माध्यम, तो आप इस एक्जाम का अंसर हिंदी में देने वाले हैं, कि इंग्लिस में देने है, और तीज नंबर जो कॉलम है, इसमें सेट है, तो वही सेट जो हमने यहां देखा था, ए, तो ए को हमें क्या करना है, सिंपली यहां इस बॉक्स में भर देना है, और सेट ए के नीचे वाले गोलक को गोल कर देना है, यह काम हो गया, चौथा है, लेखक उपलब्द करव होते हैं, जिनको आखों से देखने में समस्या होती है, उनकी लिए यह काम आता है, तो आपको, चुंकि आप अपना एक्जाम खुद से लिख रहे हैं, तो आपको यहां पर नहीं में टिक लगा देना है, परिक्षाक्ति छपी हो भी है, पालीप छपा हुआ है, विसे विस परिक्षा मिलेगा, यह सारी चीजों के लिए वीडियो में बनाए हुए है, आप हो देख सकते हैं, और इस वीडियो के बाद हम बात करेंगे अगले वीडियो में कि एटेंडेंस सीट कैसा मिलेगा, एटेंडेंस सीट में कहां कहां पर साइन होगा, कहां कहां पर क्या भरन होगा attendance कैसे बनाएंगे क्योंकि attendance छूटेगा मतलब आपको absent मान लिये जाएगा इसलिए attendance चीट को सही सही भरने का तरीका में अगली वीडियों बताने वाला हूं जिसके लिए थोड़ा सापको